सरसों का उत्पादन बढ़ने से विदेशी खाद्य तेलों के आयात में कुछ कमी आ सकती है, जिसमें पाम तेल, सोयाबीन तेल और सूरजमुखी का तेल शामिल हैं। Solvent extract association of India के कार्यकारी अध्यक्ष के अनुसार देश के लगभग सभी प्रमुख उत्पादक राज्यों में सरसों की फसल अच्छी हालत में है और इसका बिजाई क्षेत्र भी पिछले सीजन से करीब पाँच फीसद बढ़कर सौ लाख हेक्टेयर के ऊपर पहुंच गया है। वहीं उद्योग जगत के जानकारों का कहना है कि 2022-23 सीजन के दौरान देश में करीब 115 लाख टन सरसों का उत्पादन हुआ था, जबकि 2023-24 के वर्तमान सीजन में उत्पादन इससे तीन से पाँच लाख टन अधिक हो सकता है, यानी सरसों का कुल घरेलू उत्पादन 120 लाख टन तक पहुंचने की उम्मीद है। वहीं जयपुर के कारोबारियों का कहना है कि फसल की हालत बेहतरीन है, यदि अगले दो हफ्तों तक कोई समस्या उत्पन्न नहीं हुई तो सरसों का उत्पादन 120 लाख टन तक पहुंच सकता है। वहीं कुछ जानकारों का ये भी कहना है कि पिछले सप्ताह तक मौसम की हालत ठीक थी, लेकिन अब तापमान धीरे धीरे बढ़ने लगा है। इससे फसल के जल्दी पकने की संभावना बढ़ सकती है और दाने का आकार छोटा हो सकता है। पहले भी फरवरी और मार्च में ऊंचे तापमान की वजह से फसल प्रभावित होती रही है। और वहीं देखा जाए तो मौसम विभाग के आंकड़ों से पता चलता है कि सबसे प्रमुख उत्पादन प्रांत राजस्थान के कुछ जिलों में चालू हफ्ते के दौरान उच्चतम तापमान सामान्य स्तर से करीब 6 डिग्री सेल्सियस ऊंचा रहा है। वहीं जानकारों का कहना है कि अगले महीने से नई सरसों की जोरदार आवक होने लगेगी और सरसों का न्यूनतम समर्थन मूल्य इस बार छप्पन सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल तय किया गया है, जबकि थोक mandi bhav इससे काफ़ी नीचे है। यदि यथाशीघ्र खरीदारी शुरू नहीं हुई तो सरसों के दाम में और भी गिरावट बढ़ सकती है। Bureau report, Market Times TV.